सोने की चिडिया कहलाने वाला भारत मेरा देश सुन्दरता ऐसी यद किसी की नजर पड़े तो नजर न जुके पर मेरे देश को ना जाने किसकी नजर लगी कि बाहरी पाउं मेरे देश पर पड़ने लगे लोग हिंदुस्तान पर अपना वर्चस बनाना चाहते थे मेरे देश को अपने हाथों में करना चाहते थे पर मेरे देश की मिट्टी इतनी कमजोर कहा मेरे देश की मिट्टी इतनी कमजोर कहा कि कोई उसे अपने वस में कर ले कि सेर नी का दूद पीते बच्चे यहां हर दर्द को वो मुस्कुरा कर छेलते हैं हिंद में आने से पहले क्या पता उनको यहां छोटे बच्चे भी यहां सेरों से अक्सर खेलते हैं फिर महाकाल की माया देखो जन्म हुआ उस तूरिका जो आगे चलकर दहक उठा सोलो में और वो कहलाया महराणा प्रताब